CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की भूगोल की पाठ्य पुस्तक Prithvi hamara awas. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ तीन, पृथ्वी की गतियाँ, पृष्ठ 19 से लेकर पृष्ठ 23 तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ पृथ्वी की गतियाँ, पृष्ठ 19। जैसा कि आप जानते हैं, पृथ्वी की गति दो प्रकार की है, ghoornan एवं prikrman. पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना ghoornan कहलाता है। सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को prikrman कहते हैं। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, जो इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है, उसे kakshiy samtal कहते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तीन दशमलव एक में पृथ्वी के अक्ष का झुकाव तथा kakshiy samtal दर्शाया गया है। पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है, जैसा कि चित्र तीन दशमलव दो में दिखाया गया है। इस चित्र में पृथ्वी और सूर्य को दर्शाया जा रहा है, जो ये भी बता रहा है कि सूर्य की रोशनी पृथ्वी के जिन भागों पर पड़ रही है वहां पर दिन है, और पृथ्वी के जिस आधे भाग पर सूर्य की रोशनी नहीं पड़ रही वहां पर रात है। चित्र के नीचे लिखा गया है, ghoornan के कारण पृथ्वी पर दिन एवं रात। सूर्य की ओर वाले भाग में दिन होता है, जबकि दूसरा भाग जो सूर्य से दूर होता है वहां रात होती है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, जैसा कि आप चित्र तीन दशमलव दो में देख सकते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग 24 घंटे का समय लेती है। ghoornan के समय काल को पृथ्वी दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति है। आओ कुछ करके सीखें। पृथ्वी को दर्शाने के लिए एक गेंद लें तथा सूर्य को दर्शाने के लिए एक जलती हुई मोमबत्ती। गेंद पर शहर X को दिखाने के लिए निशान लगाइए। अब गेंद को इस प्रकार रखें कि शहर X में अंधेरा हो। गेंद को अब बाएं से दाएं घुमाइए। जैसे ही आप गेंद को थोड़ा घुमाते हैं तो शहर में सूर्योदय होगा। अगर गेंद को आप घुमाना जारी रखते हैं तो बिंदु X धीरे-धीरे सूर्य से दूर चला जाता है। यह सूर्यास्त है। पृष्ठ 20।
क्या आप जानते हैं, प्राचीन भारतीय खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने बताया था कि पृथ्वी गोल है और अपने अक्ष पर ghoornan करती है। अगर पृथ्वी ghoornan नहीं करे तो क्या होगा? सूर्य के तरफ वाले पृथ्वी के भाग में हमेशा दिन होगा, जिसके कारण उस भाग में गर्मी लगातार पड़ेगी। दूसरे भाग में हमेशा अंधेरा रहेगा एवं पूरे समय ठंड पड़ेगी। इस तरह की अवस्था में जीवन संभव नहीं हो पाएगा। पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है, उसे prikrman कहा जाता है। पृथ्वी एक वर्ष या तीन सौ पैंसठ एक बटा चार दिन में सूर्य का एक चक्कर लगाती है। हम लोग एक वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का मानते हैं तथा सुविधा के लिए छह घंटे को इसमें नहीं जोड़ते हैं। चार वर्षों में प्रत्येक वर्ष के बचे हुए छह घंटे मिलकर एक दिन यानी 24 घंटे के बराबर हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है। इस प्रकार प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी माह 28 के बदले 29 दिन का होता है। ऐसा वर्ष जिसमें 366 दिन होते हैं, उसे लीप वर्ष कहा जाता है। पता लगाइए कि अगला लीप वर्ष कब होगा। इस पृष्ठ पर चित्र 3.3 दिया गया है, जिसमें पृथ्वी का prikrman एवं ऋतुएँ दर्शाई गई हैं। चित्र में मध्य में सूर्य को दर्शाया गया है और उसके चारों तरफ पृथ्वी का prikrman दिखाया जा रहा है। साथ ही चित्र में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी हुई है, जैसे पृथ्वी जब चित्र में उत्तर अयनांत में है, जो कि 21 जून को होता है, तो उत्तरी golardh में ग्रीष्म ऋतु होती है तथा उसी समय दक्षिणी golardh में शीत ऋतु होती है। इसी प्रकार दक्षिण अयनांत अर्थात 22 दिसंबर के समय उत्तरी golardh में शीत ऋतु होती है तथा दक्षिणी golardh में ग्रीष्म ऋतु होती है। चित्र 3.3 से स्पष्ट है कि पृथ्वी दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। ध्यान दीजिए कि पृथ्वी पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी हुई है। सामान्यतः एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा जाता है। ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। पृष्ठ संख्या 21। चित्र 3.3 में आप देखेंगे कि 21 जून को उत्तरी golardh सूर्य की तरफ झुका है।
सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। इसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में ऊष्मा अधिक प्राप्त होती है। ध्रुवों के पास वाले क्षेत्रों में कम ऊष्मा प्राप्त होती है, क्योंकि वहाँ सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। उत्तर ध्रुव सूर्य की तरफ़ झुका होता है तथा उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भागों पर लगभग छह महीने तक लगातार दिन रहता है। चूँकि उत्तरी golardh के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है। 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। 22 दिसंबर को दक्षिण ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। चूँकि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, इसलिए दक्षिणी golardh के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है। इसलिए दक्षिणी golardh में लंबे दिन तथा छोटी रातों वाली ग्रीष्म ऋतु होती है। इसके ठीक विपरीत स्थिति उत्तरी golardh में होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को दक्षिण अयनांत कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है? 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं। इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है। इसलिए पूरी पृथ्वी पर रात एवं दिन बराबर होते हैं। इसे विषुव कहा जाता है। 23 सितंबर को उत्तरी golardh में शरद ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी golardh में वसंत ऋतु होती है। 21 मार्च को स्थिति इसके विपरीत होती है, जब उत्तरी golardh में वसंत ऋतु तथा दक्षिणी golardh में शरद ऋतु होती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि पृथ्वी के ghoornan एवं prikrman के कारण दिन एवं रात तथा ऋतुओं में परिवर्तन होता है। आओ कुछ करके सीखें। क्या आप जानते हैं कि एक दीर्घवृत्त कैसे बनाया जाता है? एक पेंसिल, दो पिनें तथा एक धागे का छल्ला लीजिए। अब इन पिनों को कागज़ पर स्थिर कर दें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। अब इन दोनों पिनों को घेरते हुए धागे के छल्ले को कागज़ पर रखें। अब पेंसिल से धागे को कसकर तानते हुए पेंसिल को धागे के साथ घुमाते जाइए।
अब जो आकृति कागज़ पर बनेगी, वह दीर्घवृत्त होगी। आओ कुछ करके सीखें। एक ही दिशा में पृथ्वी के झुकाव को समझने के लिए मैदान पर एक बहुत बड़ा दीर्घवृत्त बनाएँ तथा छड़ी में लगा हुआ एक झंडा लें। दीर्घवृत्त वाली रेखा पर कहीं भी खड़े हो जाएँ। वहाँ से दूर स्थित किसी वृक्ष के सबसे ऊपरी हिस्से के किसी बिंदु की ओर झंडे से दिखाएँ। अब झंडे को उसी स्थिर बिंदु की तरफ़ रखते हुए दीर्घवृत्त पर चलें। इसी प्रकार पृथ्वी का अक्ष हमेशा एक ही स्थिति में झुका हुआ रहता है। पृथ्वी के prikrman तथा पृथ्वी के अक्ष के निश्चित दिशा में झुके होने के कारण ऋतु परिवर्तन होता है। पृष्ठ 22 अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या है? दूसरा, ghoornan एवं prikrman को परिभाषित करें। तीसरा, लीप वर्ष क्या है? चौथा, उत्तर एवं दक्षिण अयनांतों में अंतर बताइए। पांचवा, विषुव क्या है? छठा, दक्षिणी golardh में उत्तरी golardh की अपेक्षा उत्तर एवं दक्षिण का अयनांत अलग-अलग समय में होता है। क्यों? सातवां, ध्रुवों पर लगभग छह महीने का दिन एवं छह महीने की रात होती है। क्यों? प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की गति को कहा जाता है क, ghoornan, ख, prikrman, ग, झुकाव। दूसरा, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती हैं? क, 21 मार्च, ख, 21 जून, ग, 22 दिसंबर। तीसरा, गर्मी में क्रिसमस का पर्व कहाँ मनाया जाता है? क, जापान, ख, भारत, ग, ऑस्ट्रेलिया। चौथा, ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? क, ghoornan, ख, prikrman, ग, gurutvaakrshan. प्रश्न तीन, खाली स्थान भरें। पहला, एक लीप वर्ष में दिनों की संख्या रिक्त स्थान होती है। दूसरा, पृथ्वी की प्रतिदिन की गति को रिक्त स्थान कहते हैं। तीसरा, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर रिक्त स्थान कक्षा में घूमती है। चौथा, 21 जून को सूर्य की किरणें रिक्त स्थान रेखा पर पड़ती हैं।
पांचवा, रिक्त स्थान ऋतु में दिन छोटे होते हैं। आओ कुछ करें। पहला, पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुकाव को दर्शाने के लिए एक चित्र बनाइए। दूसरा, प्रत्येक महीने की 21 तारीख को होने वाले सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समयों को स्थानीय समाचार पत्र की सहायता से लिखिए तथा निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। अ, किस महीने के दिन सबसे छोटे हैं? ब, किन महीनों में दिन एवं रात लगभग बराबर होते हैं? पृष्ठ तेईस। आओ खेलें। पहला, धागे के एक ही छल्ले की मदद से दो पिनों को नजदीक एवं दूर रखकर विभिन्न आकारों के दीर्घवृत्त बनाएँ। ध्यान दें कि दीर्घवृत्त कब वृत्त बन जाता है। दूसरा, किसी दिन धूप के समय एक मीटर लंबी तथा सीधी एक छड़ी लें। मैदान पर साफ एवं समतल स्थान को चुनें। इस छड़ी को मैदान पर वहाँ खड़ा कर दें जहाँ इसकी छाया स्पष्ट बनती हो। पहला चरण, छाया के सबसे ऊपरी बिंदु को पत्थर या किसी दूसरी वस्तु से चिन्हित करें। पहला छाया चिन्ह हमेशा पश्चिम की तरफ होता है। पंद्रह मिनट के बाद देखें तथा पुनः छाया के ऊपरी बिंदु को चिन्हित करें। उस समय तक यह कुछ सेंटीमीटर दूर चली गई होगी। अब दोनों बिंदुओं को मिला दें। इस प्रकार आपको जो रेखा प्राप्त होगी वह पूर्व पश्चिम रेखा होगी। दूसरा चरण, अब इस प्रकार खड़े हो जाएँ कि पहला चिन्ह आपके बाईं तरफ तथा दूसरा चिन्ह आपके दाईं तरफ रहे। अब आपका मुँह उत्तर दिशा की तरफ है। यह तथ्य पृथ्वी के किसी भी स्थान पर सत्य है, क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर ghoornan करती है। एक अन्य तरीका और भी अधिक सही होता है, लेकिन उसके लिए अधिक समय की आवश्यकता पड़ती है। अपनी छड़ी को एक जगह रखकर सुबह की पहली छाया को चिन्हित कर दें। एक तार की मदद से छड़ी के चारों ओर एक वृत्तखंड बना दें। दोपहर के समय छाया छोटी या खत्म हो जाएगी। दोपहर के बाद यह फिर से बढ़ने लगेगी तथा वृत्तखंड के एक बिंदु को छूने लगेगी।
उस बिंदु को चिन्हित कर दें। सही पूर्व पश्चिम रेखा प्राप्त करने के लिए अब उन दोनों बिंदुओं से होकर गुजरने वाली एक रेखा खींचें। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का तीसरा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.